Hello guys, welcome back to my channel. And guys आज मैं आपको बताने वाला हूँ वोम्बो मी एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज अगर आप भी जानना चाहते हो वोम्बो मी एप्लीकेशन क्या है और उस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइज अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो गाइज आपको करना क्या होगा, आपको जाना होगा प्ले स्टोर के अंदर और प्ले स्टोर में आने के बाद वोम्बो एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लीजिए। और डाउनलोड करने के बाद इस एप्लीकेशन के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके इसकी पूरी जानकारी आप जो है ले सकते हैं। इसके अलावा गाइज यहाँ पर आप देखते हो इसके रिव्यूज़ रेटेड वगैरह आपको देखने हैं तो वो भी देखते हो फोर पॉइंट जीरो इसको स्टार मिला हुआ, नाइन के इसके रिव्यूज़ है, रेटेड देखते हो three plus rated and guys five hundred के इसकी जो डाउनलोडिंग है। कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और गाइस जैसे ही एप्लीकेशन ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको स्किप का ऑप्शन मिलेगा और कंटिन्यू विद गूगल का ऑप्शन मिलेगा। तो मैं गूगल के साथ कंटिन्यू करूंगा, अपना अकाउंट यहाँ पर साइन इन करूंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपका गूगल के साथ अकाउंट साइन इन हो जाएगा। उसके बाद अलाउ पे क्लिक करना होगा और उसके बाद गाइस यहाँ पर आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपनी फोटो कैप्चर कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो है ये स्ट्रक्चर दिया हुआ है, इसमें आप अपनी फोटो कैप्चर कर सकते हो, कैमरे का आइकॉन है। और गाइस गैलरी से फोटो लेना तो वो भी आप ले सकते हो। नीचे की साइड में यहाँ पर आपको एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं कि इस तरह से आप गैलरी से फोटो ले सकते हैं और इस तरह से फोटो कैप्चर भी आप जो है कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि मैं गैलरी से एक फोटो चूज करूंगा, अलाउ पे क्लिक करेंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो हम गाइस क्या करेंगे, अपनी गैलरी से कोई भी एक फोटो चूज करेंगे। मैं आपको लाइव करके भी बता देता हूँ। तो यहाँ पर जो हमारी गैलरी ओपन होने के बाद हम अपनी गैलरी को ओपन करेंगे। गैलरी ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपनी एक फोटो यहाँ पर चूज करेंगे, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं ये वाली फोटो चूज करूंगा। उसके बाद ऊपर की साइड में क्रॉप वाले ऑप्शन पर मैं क्लिक करूंगा। अब जैसे ही क्रॉप पे क्लिक करेंगे उसके बाद ये वाली फोटो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे की साइड में यहाँ पर हम क्या करेंगे, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारी फोटो से हमारा जो एआई अवतार है वो यहाँ पर जो है जनरेट होगा। तो हम गाइस यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। तो गाइस यहाँ पर देखते तो ये हमें बता रहा है your pick is ready, हमारी जो पिक है वो रेडी हो चुकी है, हमारा एआई अवतार रेडी हो चुका है। देखते तो मैंने कौन सी फोटो सेलेक्ट की थी आपने देखी थी और देखते तो हमारा जो एआई अवतार है वो बनके यहाँ पर तैयार हो चुका है और कितनी शानदार फोटो हमारी जो बनके वो तैयार हो चुकी है, ठीक है। अब गाइस यहाँ पर इसे डाउनलोड करना है तो आपको नीचे की साइड में डाउनलोड वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। और उसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, पहले यहाँ पर हम टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम देख भी सकते हैं, देखते तो यहाँ पर जो है इतनी एट इमेज यहाँ पर हमारे सामने बनके तैयार हो चुके हैं, ठीक है। और बहुत सारे यूनिक से फोटो हमारे बनके तैयार हो चुके हैं। जो भी फोटो आपको डाउनलोड करनी है आप इजीली यहाँ से जो है डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और डायरेक्टली इमेज डाउनलोडेड सक्सेसफुली हमारी गैलरी के अंदर जो ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर स्किप वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और नीचे की साइड में यहाँ पर फिनिश वाला ऑप्शन होगा, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है हमारा जो है फिनिश हो जाएगा अकाउंट। और यहाँ पर देखते हो क्रिएट वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर हम क्लिक करके यहाँ पर आपको जो है क्रिएट का और भी ऑप्शन यहाँ पर हमारे सामने आ जाएगा। और गाइस क्रिएट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर और भी हमारे सामने कैटेगरी मिल जाएगी, जिस भी कैटेगरी में अपने एआई अवतार क्रिएट करने वो भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, ठीक है।
जिस भी कैटेगरी में करना है सेम प्रोसेस है, उसी प्रकार से जो मैंने आपको बताया उसी प्रकार से इसमें भी आप अपनी फोटो को क्रिएट कर पाएंगे, ठीक है। और जो फोटो आप क्रिएट करेंगे वो यहाँ पर गैलरी का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसमें आपकी फोटो जो रहेगी आपने क्रिएट की रहेगी वो यहाँ पर जो है शो हो जाएगी, ठीक है। और सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसकी जो सेटिंग्स रहेगी वो यहाँ पर आपको शो हो जाएगी। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में वोम्बो एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।